हेलो दोस्तों, मेरा नाम इमरान है और मेरे दोस्त का नाम वसीम है। हम दोनों हैदराबाद के रहने वाले हैं। मेरी उम्र 22 साल है और वसीम मेरे से दो साल छोटा था। हम दोनों ने एक कमरा किराए पर लेकर प्राइवेट नौकरी में जॉब करते थे। मकान मालकिन का नाम रुखसाना था। भाभी की उम्र 27 साल थी। उनकी प्रॉपर्टी का नाम छत्तीस माइनस बत्तीस माइनस अड़तीस का है। वह बहुत खूबसूरत और गोरी थी। भाभी हमारे ऊपर वाले फ्लोर पर रहती थी तो उनसे हमारी अच्छी जान पहचान हो गई। हम जिस घर में रहते थे उसका मालिक कहीं बाहर नौकरी करता था। वह महीने में एक दो बार आते जाते। उनके पति का नाम सुलेमान था। भाभी और सुलेमान भाई की ज़्यादा ज़मीन नहीं थी। शायद सुलेमान भाई का नागराज छोटा था, कमज़ोर होगा, इसलिए भाभी हमेशा उदास रहती थी। एक दिन भाभी ने हमें खाने पर घर बुलाया। हम दोनों चले गए। भाभी ने सलवार कुर्ती पहन रखी थी और दुपट्टा नहीं डाला था। भाभी से पूछा कि सुलेमान भैया कब आएंगे, तभी भाभी उदास मन करके बताने लगी, क्या पता उन्हें अपने काम से फुर्सत ही नहीं है। और तभी आंटी हमें रोटी परोसने के लिए नीचे झुकी तो थैली में रखे हुए आम के दर्शन हो गए। पोटली में रखे हुए नागराज और पूरी तरह से बाहर आने को बेताब हो रहे थे। हम दोनों की नज़र तो रुखसाना भाभी के आम पर ही थी। हमने खाना ख़त्म कर लिया और यहाँ से निकल गए। जब भी हम भाभी को देखते तो हमें बस भाभी की रगड़ाई करने का मन करता। एक दिन में रुबीना भाभी के कमरे में किराया देने गया। कमरे में कोई नहीं था। मेरी नज़र भाभी के बेड पर गई। वहाँ पर भाभी ने अपनी गुफा की गुलाबी कलर की कर निकाल कर वहाँ रखी थी। मैंने जाकर उसे उठा लिया और सुनने लगा क्या खुशबू आ रही थी। तभी मुझे वॉशरूम में से सावर से पानी गिरने की आवाज़ आ गई। मैंने देखा कि भाभी अपनी प्राकृतिक अवस्था में आकर अपने एक हाथ से आम को सहला रही थी और दूसरी हाथ से अपनी ज़मीन को सहला रही थी। वह ज़मीन में अपनी एक उंगली डालकर गुफा को रगड़ रही थी। इस वक्त मेरा नागराज सरकार करने लगा। बाथरूम का दरवाज़ा हल्का खुला हुआ था। मेरी तो आंखें फटी की फटी रह गई। मैं जल्दी से अपने दोस्तों वसीम को भी फ़ोन करके वहां बुला लिया। भाभी के दो बड़े बड़े आम और गुफा को देखकर हम दोनों का नागराज फन उठाने लगा। तभी हम दोनों ने अपने नाराज को पोटली में से बाहर निकाला और उसे सहलाने लगे। करीब 20 मिनट तक चलते चलते हमारे नागराज ने पूरा विष बाहर फेंक दिया और तभी सावर बंद होने की आवाज़ आई तो हम समझ गए कि अब भाभी आने वाली है। हम दोनों ने झट से नागराज को पोटली में डालकर वहां से भाग गए। पर हमने एक गलती की थी, जो हमारे नागराज ने विष डाला था वह साफ करना हम भूल गए। फिर शाम होते ही भाभी हमारे घर आ गए। उन्होंने खूबसूरत साड़ी पहनी थी जिसमें से रस भरी आम दिख रही थी और भाभी बड़ी ही सुंदर लग रही थी। ये देखकर कुंडली में नागराज फन निकाल कर खड़े हो गए। तभी भाभी की नज़र हम दोनों के नागराज पर चली गई। वह थोड़ी मुस्कुराए और कहने लगी, तुम दोनों मेरे कमरे में क्या कर रहे थे? हमने कहा कि भाभी, हम दोनों आपका किराया देने के लिए आपके घर आए थे, पर आप घर में नहीं थी। जब हम घर से निकले तब हमें बाथरूम से आवाज़ आ गई थी, इसलिए हम बाथरूम की तरफ आए तो देखा तो हमारे होश उड़ गए, इसलिए हम वहाँ से निकल गए। हमने जो कुछ देखा हमें माफ़ कर दो। तभी भाभी हंसकर कहने लगी और हम दोनों की नागराज की तरफ देखते हुए कहा, ठीक है, तुम दोनों को मेरा एक काम करना पड़ेगा। अगर तुम दोनों काम करोगे तो मैं तुम्हें माफ़ कर दूंगी। भाभी की नज़र से हमें ऐसा लग रहा था कि आज वह अपने बड़े बड़े रसीले आम का रस निकाल बाहर ही रहेगी। हम दोनों ने भाभी से कह दिया कि बोलो, हम वो काम करने के लिए तैयार हैं जो आप कहेंगे। भाभी ने दरवाज़ा लॉक कर दिया। उन्होंने कहा, आज मैं तुम्हें आम का रस चखवा कर रहूंगी। इससे पहले वह कुछ कहती, मैं उनके गुलाब की पंखुड़ियां पर अपनी गुलाब की पंखुड़ी रख दे और भाभी को रसपान करने लगा। भाभी भी हमारा साथ दे रही थी। कुछ देर बाद पोटली में रखा हुआ नाराज तन गया है, जिसका आभास भाभी को हो गया। नागराज बाहर निकलने को बेकरार था। इधर भाभी अपने साथ थैली में दो आम भी लाई थी। मैं रसपान करते हुए उनकी आमों को भी दबा रहा था, क्योंकि उस थैली में बंद आम बहुत पिलपिला था। हम दोनों ने नहीं सोचा था कि प्यारी रसीले आम का ठेला हमारे नसीब में है। हमने देर ना करते हुए ठेले के आम का बंटवारा कर लिया और भाभी का एक ही कम अपने अपने मुंह में भर लिया और रस पीने लगे तो भाभी को एक कट सा लग गया और उसने अपनी आंखें बंद कर ली और आहें भरने लगी। हम दोनों एक एक हाथ कभी गुफा में तो कभी तरुण सेलानी जाने लगा। तभी कुछ देर बाद हम दोनों ने भाभी की ज़मीन देखने गए। भाभी की ज़मीन में थोड़ी घास थी। हम दोनों के सामने ऐसी ज़मीन थी जिस पर पूरी तरीके से घास भी नहीं आई थी, थोड़ी सी घास जो हल्के हल्के भूरे रंग की थी। हम दोनों ने तुरंत ही भाभी से कह दिया कि भाभी तुम्हारे खेत में अभी घास नहीं आई है। इस बात से रुखसाना भाभी शर्मा गई और मुस्कुराने लगी और हमें इशारे से कहने लगे। करीब करीब 20 मिनट तक उसके ज़मीन पर खेलने के बाद उनकी गुफा से मलाई बाहर आने लगी तो हम दोनों ने वह मलाई को सफा चेक कर दिया और हम दोनों ने अपने पोटली में रखे हुए नाराज उसके हाथों में थमा दिए, क्योंकि खेत में ही नाराज की गुफा थी। जैसे ही नाराज बाहर आ गई वैसे ही वह गुफा की तरफ भागने लगे। भाभी देखते ही बहुत डर गई। इतने लंबे दो दो लंबे मोटे नाराज को देखकर उसकी आंखें फटी की फटी रह गई और बोलने लगी, क्या तुम मुझे मारना चाहते हो? ये बिल्कुल भी नहीं हो सकता। तभी हम दोनों ने भाभी के तरबूज और छोटी सी गुफा पर हाथ फेरते हुए कहा, रुखसाना भाभी आप चिंता मत करो, यह नाराज को एकदम धीरे से गुफा में भेजेंगे, ना ही उसमें कुछ दरार आने देंगे। हम दोनों हमारी तरफ से पूरी कोशिश करेंगे कि गुफा को कोई नुकसान ना हो। फिर हम लोग उसी खेत वाली गुफा में नागराज को छोड़ दिया। वह दोनों नाराज बारी बारी गुफा में जाकर गुफा को तहस नहस कर दिया और थोड़ी ही देर में उन्होंने अपना दम तोड़ दिया और सिकुड़कर बाहर आ गए।